Hello traders, smart money concepts course के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम प्रीमियम और डिस्काउंट कॉन्सेप्ट्स को गहराई से समझेंगे और यह देखेंगे कि ये ट्रेडिंग में कैसे यूजफुल हो सकते हैं और ये आपके डिसीजन मेकिंग को कैसे बेहतर बना सकते हैं। हम उन कॉमन मिस्टेक्स के बारे में भी बात करेंगे जो अक्सर traders करते हैं। अंत में हम pd array और pd array के अंदर अलग-अलग रेफरेंस पॉइंट्स की हायरार्की पर बात करेंगे। इन कॉन्सेप्ट्स को समझने से traders अपने एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स को सुधार सकते हैं, जिससे प्रॉफिटेबल ट्रेड्स की संभावनाएं बढ़ सकती हैं। इसलिए इस वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप पूरी तरह से इन कॉन्सेप्ट्स को समझ सकें। अगर ये वीडियो सीरीज आपको सीखने और सुधारने में मदद कर रही है तो प्लीज़ अपना वैल्यूएबल सपोर्ट दिखाना और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और नोटिफिकेशन मिलने के लिए आई बटन को भी एनेबल करें। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रीमियम और डिस्काउंट बहुत ही सिंपल कॉन्सेप्ट्स हैं जो चीज़ों को Buy और सेल करने पर अप्लाई होते हैं। इसमें स्टॉक मार्केट या फॉरेक्स मार्केट में इंस्ट्रूमेंट्स की बाइंग और सेलिंग भी शामिल है। प्रीमियम का मतलब होता है महंगा या मार्कअप और डिस्काउंट का मतलब होता है सस्ता या मार्कडाउन। ये एक बेसिक ट्रेडिंग प्रिंसिपल है जिसे किसी भी मार्केट में इस्तेमाल किया जा सकता है, चाहे वह कंज्यूमर गुड्स हो या एक्सचेंजेस के माध्यम से ट्रेड किए जाने वाले सिक्योरिटीज हो या यहाँ तक कि फॉरेक्स मार्केट्स भी हो। जब आप किसी चीज़ को प्रीमियम पर Buy करते हैं, इसका मतलब है कि आप उसकी फेयर वैल्यू से ज़्यादा प्राइस चुका रहे हैं। दूसरी ओर किसी चीज़ को डिस्काउंट पर Buy करने का मतलब है कि आप उसे उसकी एक्चुअल वैल्यू से कम प्राइस पर प्राप्त कर रहे हैं। ये सिंपल कॉन्सेप्ट्स वेरियस प्रोडक्ट्स और एसेट्स पर अप्लाई किए जा सकते हैं जो कि मार्केट में ट्रेड किए जाते हैं, जैसे कि स्टॉक्स, करेंसी पेयर्स या यहाँ तक कि कमोडिटीज भी। अगर आप इस पिक्चर को देखेंगे तो पाएंगे कि मार्कअप्स और डिस्काउंट्स किसी भी चीज़ पर अप्लाई किए जा सकते हैं जिसे ओपन मार्केट पर बेचा जा सकता है, चाहे वह एक पैकेट बनाना चिप्स ही क्यों ना हो। एक पैकेट चिप्स के लिए सबसे ऑप्टिमल डिमांड दो सौ रुपये होगी, लेकिन जैसे ही प्राइस बढ़ती है डिमांड कम होती जाती है और इसके विपरीत जितना कम प्राइस उतनी ज़्यादा डिमांड। ये सिर्फ law of supply and demand है। इसके बारे में आप मेरे स्टॉक मार्केट के बेसिक्स वाले वीडियो से और ज़्यादा जान सकते हैं। अब ये काफ़ी लॉजिकल है क्योंकि अगर एक one stop supermarket chain जैसे कि डी मार्ट अपने अलग-अलग प्रोडक्ट्स पर डिस्काउंट का प्रमोशन कर रहा है तो आप देखेंगे कि बहुत सारे लोग इन प्रोडक्ट्स को खरीदने के लिए शहद पर मधुमक्खियों की तरह मंडरा रहे होंगे।
जब बात ट्रेडिंग की आती है तो कैंडलस्टिक चार्ट पर प्रीमियम्स और डिस्काउंट्स को मार्क किया जा सकता है ताकि किसी स्पेसिफिक रेंज या प्राइस एक्शन के अंदर प्रीमियम और डिस्काउंट लेवल्स को डिटरमिन किया जा सके। और आप सभी को समझना चाहिए कि एक बड़ा प्लेयर कभी भी सस्ते प्राइसेस पर नहीं बेचेगा और वे कभी हाई प्राइसेस पर नहीं खरीदेंगे। प्रीमियम और Discount Zones वे प्लेसेस हैं जहां उनकी ज़्यादातर सेल्स और परचेसेस होती हैं। जब आप कैंडलस्टिक चार्ट पर प्रीमियम और Discount Zones को मार्क करते हैं तो आपके पास प्राइस या रेंज के किसी भी पार्ट पर इस मार्किंग को अप्लाई करने की चॉइस होती है। इसलिए आपने जो भी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी चुनी हो, आपको डिस्काउंट जोन में बाय करने का प्रयास करना चाहिए, यानी जब एसेट डिस्काउंट पर ट्रेडिंग कर रहा हो, और आपको प्रीमियम जोन में सेल करना चाहिए, यानी जब एसेट मार्कअप हो जाए या महँगा हो जाए। इसे ऐसे सोचें, जब आप अमेजन या फ्लिपकार्ट से कुछ खरीदना चाहते हैं तो आप सबसे अच्छा डिस्काउंट देखेंगे ताकि आप इसे मार्केट में चल रही एक्चुअल प्राइस से कम प्राइस में बाय कर सकें। और जब आप कुछ महीनों बाद इस प्रोडक्ट को OLX पर बेचना चाहते हैं तो डेफिनेटली आप हाईएस्ट पॉसिबल प्राइस प्राप्त करने की कोशिश करेंगे, यानी आप इसे प्रीमियम पर या मार्केट में चल रही एक्चुअल प्राइस से महँगा बेचना चाहेंगे। अब आइए जानते हैं कि कैसे प्रीमियम और Discount Zones को ड्रॉ करता है। इसके लिए आपको तीन चीज़ों की ज़रूरत होगी, एक स्विंग हाई, एक स्विंग लो और एक फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल। अगर आपने मार्केट स्ट्रक्चर मैपिंग पर मेरा वीडियो देखा है तो आपको चार्ट्स में स्विंग हाइज और स्विंग लोज को पहचानने का अच्छा आइडिया होगा। यहाँ प्राइस ऊपर की ओर बढ़ रही है, ये ऊपर की ओर एक इंपल्स मूव है। स्विंग लो इस पूरी इंपल्स स्विंग मूव का सबसे लोवेस्ट पॉइंट है। हमें विक्स को भी शामिल करना होगा। इसके विपरीत स्विंग हाई इस पूरी इंपल्स स्विंग मूव का सबसे हाईएस्ट पॉइंट होता है। एक बार जब स्विंग हाई और स्विंग लो आइडेंटिफाई हो जाते हैं तो हम left side tool bar section से फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल को ला सकते हैं। फिर हमने जो स्विंग लो पॉइंट आइडेंटिफाई किया है उसे सिलेक्ट करें और फिर कर्सर को ड्रैग करके स्विंग हाई पॉइंट को सिलेक्ट करें। इसे फिबोनाची रिट्रेसमेंट लेवल्स अपने आप प्लॉट हो जाएँगे। हमें इन डिफ़ॉल्ट लेवल्स की ज़रूरत नहीं है, इसलिए हम फिबोनाची सेटिंग्स में जा सकते हैं और फिर ज़ीरो प्रतिशत, पचास प्रतिशत और सौ प्रतिशत के अलावा सभी लेवल्स को अनचेक कर सकते हैं। इसके बाद ओके पर क्लिक करें। अब हमारे पास केवल तीन लेवल्स हैं, एक स्विंग लो पर, एक स्विंग हाई पर और एक हाई और लो के मिड पॉइंट पर।
50 प्रतिशत फाइबोनैकी लेवल के नीचे का एरिया डिस्काउंट जोन माना जाता है और 50 प्रतिशत फाइव लेवल के ऊपर का रीजन प्रीमियम जोन माना जाता है। 50 प्रतिशत लेवल को इक्विलिब्रियम या मीन थ्रेशोल्ड के रूप में जाना जाता है, जो कि उस पर्टिकुलर समय पर उस असेट का फेयर वैल्यूएशन है। ये वो पॉइंट है जहाँ बेरिश प्रीमियम अरेज और बुलिश डिस्काउंट अरेज मिलते हैं। ये बाजार में एक स्टेट ऑफ बैलेंस को रिप्रेजेंट करता है, जहाँ सप्लाई और डिमांड बराबर होती है और बायर्स और सेलर्स की ताकत इवनली मैच होती है। क्योंकि प्राइस ऊपर की ओर बढ़ रही है, हमारा बायस बुलिशनेस की ओर होगा। हमें ट्रेंड के साथ ट्रेड करना चाहिए, इसलिए हमें बाइंग अपॉर्चुनिटीज की तलाश करनी चाहिए। लेकिन जैसा कि मैंने पहले कहा था, हमें हमेशा डिस्काउंट वैल्यूएशंस पर या कम प्राइसेस पर खरीदना चाहिए। तो सबसे कम प्राइस आपको कहाँ मिलेंगी? ऑब्वियसली जब प्राइस कोई रिट्रेसमेंट या करेक्शन करती है तो आपको डिस्काउंट जोन से खरीदना चाहिए, ताकि आप मीन थ्रेशोल्ड के नीचे एक मार्क डाउन प्राप्त कर सकें। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको डिस्काउंट जोन में कहीं भी एक लॉन्ग पोजीशन लेनी चाहिए। आपको केवल उन प्राइसेस से बाय पोजीशंस लेनी चाहिए जो प्राइसेस ऑफ इंटरेस्ट हैं या SMC रेफरेंस पॉइंट्स हैं। इससे हमारे ट्रेड्स के लिए एडिशनल कॉन्फर्मेशंस मिलेंगे। हम इन रेफरेंस पॉइंट्स और उनके रेलेवेंस के बारे में तब बात करेंगे जब हम pd array कॉन्सेप्ट पर चर्चा करेंगे। अब अगले सिनेरियो को देखें। इस केस में प्राइस नीचे गिर गई है, ये नीचे की ओर एक इम्पल्स मूव है। तो पहला स्टेप है कि इस इम्पल्स मूव का स्विंग हाई और स्विंग लो को पहचानें। फिर फिबोनाची रिट्रेसमेंट टूल का यूज करके स्विंग हाई और स्विंग लो को जोड़ें। इससे रिट्रेसमेंट लेवल्स अपने आप प्लॉट हो जाएँगे। अब सेटिंग्स में जाएँ और उन सभी लेवल्स को अनचेक करें जिनकी हमें ज़रूरत नहीं है। केवल 0%, 50% और 100% लेवल्स को रखें। तो स्विंग लो पर एक लेवल है, स्विंग हाई पर एक, और एक लेवल स्विंग हाई और लो के मिडल में है जो मीन थ्रेशोल्ड या इक्विलिब्रियम है। मीन थ्रेशोल्ड के ऊपर प्रीमियम जोन है और इक्विलिब्रियम के नीचे डिस्काउंट जोन है। क्योंकि प्राइस नीचे गिर रही है, हमारा बायस सेल करने का होगा। हम उस समय शॉर्ट ट्रेडिंग सेटअप्स की तलाश करेंगे जब प्राइस ऊपर की ओर कोई रिट्रेसमेंट या करेक्शन करती है, और जब हमें बेचना हो तो हम ऑब्वियसली एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पर या हायर प्राइसेस पर बेचने की सोचेंगे। इसका मतलब है कि हमें मीन थ्रेशोल्ड के ऊपर या प्रीमियम जोन में शॉर्ट करना चाहिए। यहाँ प्राइसेस फेयर वैल्यू या इक्विलिब्रियम से ऊपर मार्क्ड अप होती हैं। अब आप प्रीमियम जोन के अंदर किसी भी रैंडम प्राइस पर बस बेच नहीं सकते। ये इस तरह से काम नहीं करता। आपको प्रीमियम जोन के अंदर पहले से मौजूद किसी भी प्राइस ऑफ इंटरेस्ट या SMC रेफरेंस पॉइंट से बेचना चाहिए ताकि बेस्ट रिजल्ट्स मिल सकें। ये हमें शॉर्ट करने के लिए एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप प्रदान करेगा।
आगे बढ़ते हुए आइए इस कॉन्सेप्ट से जुड़ी कुछ इश्यूज पर नज़र डालें और हम उन कॉमन मिस्टेक्स पर भी नज़र डालेंगे जिनका traders प्रीमियम और Discount Zones का इस्तेमाल करते समय सामना करते हैं। सच ये है कि ज़्यादातर traders या तो इस टूल पर इनफॉर्म्ड ट्रेडिंग डिसीजंस बनाने के लिए बहुत ज़्यादा निर्भर करते हैं या ऐसी मार्केट कंडीशंस में इसे यूज़ करते हैं जहां इस टूल का यूज़ करना समझदारी नहीं है। फिबोनाची का इस्तेमाल करते समय आपको फाइव डिपेंडेंट नहीं होना चाहिए और केवल इस फैक्ट पर डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए कि जब प्राइस डिस्काउंट जोन में गिरती है तो उसे तुरंत बढ़ना शुरू कर देना चाहिए और जब प्राइस प्रीमियम जोन में पहुंचती है तो उसे तुरंत रुक जाना चाहिए और नीचे की ओर बढ़ना शुरू कर देना चाहिए। ध्यान रखें कि प्राइस आपसे कुछ नहीं मांगती है और बाजार आपकी मनमानी और कल्पनाओं के हिसाब से नहीं चलता है। यह सच है कि प्राइस प्रीमियम और Discount Zones को ध्यान में रखती है, लेकिन जितना हायर टाइम फ्रेम होता है उसके काम करने की संभावना उतनी ही मजबूत होती है। प्रीमियम और डिस्काउंट की सबसे कॉमन प्रॉब्लम यह है कि 15 मिनट से कम के लोअर टाइम फ्रेम्स पर अगर प्राइस अपनी पूरी रेंज में नहीं है तो ये टूल लेस इफेक्टिव हो जाता है। यह भी याद रखना चाहिए कि प्राइस डायरेक्शन बदल सकती है, भले ही रास्ते में ये इंपॉर्टेंट जोन्स हों। इसलिए इन जोन्स से प्राइस के रिवर्सल की कोई गारंटी नहीं है। हमें लगता है कि प्रीमियम और डिस्काउंट एक बेहतरीन एंट्री पॉइंट टूल हैं, लेकिन इस पर ओवर रिलायंस आपको नुकसान पहुंचा सकती है और सिर्फ इसलिए आप क्वालिटी ट्रेड सेटअप से चूक सकते हैं क्योंकि वे प्रीमियम या डिस्काउंट में नहीं हैं। इसलिए मार्केट स्ट्रक्चर, सप्लाई और डिमांड जोन्स, लिक्विडिटी आदि जैसे कॉन्सेप्ट्स का इस्तेमाल करके बाजार की डायरेक्शन का एक आइडिया पाने और प्राइसेस का इन डेप्थ एनालिसिस किए बिना सिर्फ फिबोनाची टूल का इस्तेमाल करके प्रीमियम और Discount Zones प्लॉट करना सार्थक नहीं है। दूसरी सबसे कॉमन मिस्टेक जो traders करते हैं वह है प्रीमियम और डिस्काउंट्स का इस्तेमाल उन मार्केट्स या असेट्स में करना जो एक्सट्रीमली वॉलेटाइल होते हैं और जो एक ही डायरेक्शन में मजबूती से ट्रेंड कर रहे होते हैं। एक सिंपल एग्जाम्पल है एक ऐसा स्टॉक चुनना जो लॉन्ग टर्म में एक दिशा में चलता है लेकिन बहुत हाई वोलेटिलिटी के साथ। प्राइस एक अपवर्ड ट्रेंड के साथ पराबोलिक ऊपर नीचे चल सकती है और ये डिस्काउंट जोन में आने के बारे में सोचेगी भी नहीं। इसलिए प्राइस हमेशा प्रीमियम या डिस्काउंट में होने पर हमारे उम्मीद के अनुसार पैटर्न को फॉलो नहीं कर सकती, स्पेशली शॉर्ट या मीडियम टर्म में। कम एक्सपीरियंस traders द्वारा की जाने वाली एक और गलती यह है कि वे चार्ट्स में हर जगह प्रीमियम और Discount Zones का पीछा करते हैं और अंततः ट्रेंड के गलत साइड पर पहुंच जाते हैं। इसलिए प्रीमियम और Discount Zones का पीछा न करें और ट्रेंड के खिलाफ न जाएं। और लास्टली कंसोलिडेशन जोन के अंदर प्रीमियम्स और डिस्काउंट्स का ट्रेड न करें।
इसलिए ये ध्यान रखना ज़रूरी है कि प्रीमियम और डिस्काउंट फिबोनाची टूल में कोई जादू नहीं है। सबसे ज़रूरी बात है नैरेटिव, वह स्टोरी जो बाजार बता रहा है। केवल नैरेटिव की क्लियर अंडरस्टैंडिंग के साथ ही आप इस जोन को ट्रेडिंग के लिए एक फ्रेमवर्क के रूप में इस्तेमाल कर सकते हैं। यहीं पर pd array का सिग्निफिकेंस आता है। pd array यानी प्रीमियम और डिस्काउंट आरे SMC थ्योरी का एक सेंट्रल कॉन्सेप्ट है। एक आरे का मतलब होता है किसी चीज़ की स्पेसिफिक अरेंजमेंट। अब प्रीमियम और डिस्काउंट अरे मार्केट के मूवमेंट को समझने के लिए क्रूशल है और यह भी प्रिडिक्ट करने में मदद करता है कि मार्केट फ्यूचर में कैसे मूव कर सकता है। ये अरे मार्केट एक्टिविटी का डिटेल्ड मैप की तरह होता है जो traders को दिखाता है कि प्राइस कहाँ से आई है और सजेस्ट करता है कि वह कहाँ जा सकती है। ये अरे खासकर सपोर्ट और रेजिस्टेंस के की लेवल्स को आइडेंटिफाई करने में और ट्रेड्स के पोटेंशियल एंट्री और एग्जिट पॉइंट्स को ढूँढने में यूजफुल होता है। pd arrays प्राइस लेवल्स के एनालिसिस पर फोकस करते हैं इस टर्म्स में कि ये मार्केट के परसीव्ड फेयर वैल्यू के कंपैरिजन में कैसे हैं। एक pd array में प्राइस पॉइंट्स को प्रीमियम या डिस्काउंट के रूप में कैटेगराइज किया जाता है। प्रीमियम प्राइस वो होती हैं जो मार्केट की परसीव्ड फेयर वैल्यू से हायर मानी जाती है, जो पोटेंशियल ओवर वैल्यूएशन को इंडिकेट करती है, जबकि डिस्काउंट प्राइसेस फेयर वैल्यू से लोअर मानी जाती हैं, जो अंडर वैल्यूएशन का सुझाव देती है। आप पहले से जानते हैं कि इन प्रीमियम और Discount Zones को कैसे प्लॉट किया जाता है और ये भी कि इस कैटेगराइजेशन मेथड से traders को पोटेंशियल मार्केट टर्निंग पॉइंट्स को आइडेंटिफाई करने में मदद मिलती है, ये समझने में कि मार्केट कब ओवर वैल्यूएशन से अंडर वैल्यूएशन की स्टेट में स्विच कर सकता है और वाइस वर्सा। लेकिन pd arrays सिर्फ प्रीमियम और Discount Zones से कहीं ज़्यादा हैं। ये एक मल्टीफैसेटेड एनालिसिस है जो traders को मार्केट के मूवमेंट्स को सिर्फ देखने के अलावा ये समझने में भी मदद करता है कि मार्केट ऐसा क्यों कर रहा है, जिससे ज़्यादा इन्फॉर्म्ड और स्ट्रेटेजिक ट्रेडिंग डिसीजंस लिए जा सकते हैं। pd arrays कुछ अरे आइटम्स या रेफरेंस पॉइंट्स को भी कंसिडर करते हैं। स्पेसिफिकली pd array में सात अरे आइटम्स या इंस्टीट्यूशनल रेफरेंस पॉइंट्स होते हैं जिन्हें कंसिडर करना ज़रूरी है। ict मेथोडोलॉजी में ये रेफरेंस पॉइंट्स ओल्ड हाइज और old lows, order blocks, rejection blocks, mitigation blocks, breaker blocks, fair value gaps और लिक्विडिटी वॉइड्स होते हैं जो या तो प्रीमियम या Discount Zones में होते हैं। ओल्ड हाइज और ओल्ड लोज का मतलब होता है स्विंग हाइज और स्विंग लोज जो प्राइस के लिए रेजिस्टेंस या सपोर्ट लेवल का काम कर सकते हैं। इस वजह से इन लेवल्स के ऊपर और नीचे रिटेलर ऑर्डर्स के रूप में लिक्विडिटी मौजूद होगी। इसलिए ओल्ड हाइज और ओल्ड लोज वो पोटेंशियल एरियाज हैं जहाँ स्मार्ट मनी प्राइसेस को मैनिपुलेट कर सकता है ताकि लिक्विडिटी अब्सॉर्ब हो सके और फिर मार्केट की डायरेक्शन को रिवर्स किया जा सके। इसके अलावा मैंने आपको बाकी हर सिंगल टॉपिक पर डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस दी हैं, आप उन्हें SMC Playlist में जाकर रिवाइज कर सकते हैं। अब इन अरे आइटम्स को pd array में ऑर्गेनाइज करने के लिए एक स्पेसिफिक हायरार्की होती है। लेकिन इस हायरार्की को बताने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि आपको अपनी एनालिसिस हमेशा हायर टाइम फ्रेम चार्ट्स पर करनी चाहिए, चाहे आपका ट्रेडिंग स्टाइल कुछ भी हो, जैसे स्विंग, इंट्राडे, पोजिशनल वगैरह। लेकिन ये प्राइमरी एनालिसिस आपके प्रेफर्ड हायर टाइम फ्रेम पर होनी चाहिए। इससे आपके ट्रेड सिग्नल्स की क्वालिटी में ज़रूर इंप्रूवमेंट होगा। जब आपको एक अच्छा सेटअप मिल जाए तो आप हमेशा लोअर टाइम फ्रेम चार्ट्स पर मूव करके अपनी ट्रेड एंट्रीज को ऑप्टिमाइज कर सकते हैं। अब चलिए देखते हैं डिस्काउंट अरे आइटम्स की रेलेवेंस का ऑर्डर। हम डिस्काउंट जोन को तभी कंसिडर करेंगे जब हमारा बायस बुलिश हो। इसे आसानी से याद रखने के लिए हम इसे बुलिश डिस्काउंट अरे भी कह सकते हैं। यहाँ मैंने बुलिश डिस्काउंट अरे आइटम्स को उनकी रेलेवेंस या हायरार्की के ऑर्डर में लिस्ट किया है। तो सबसे रेलेवेंट इंस्टीट्यूशनल रेफरेंस पॉइंट है ओल्ड लो। इसके बाद आता है बुलिश रिजेक्शन ब्लॉक, फिर बुलिश ऑर्डर ब्लॉक, इसके बाद बुलिश फेयर वैल्यू गैप, फिर बुलिश लिक्विडिटी वॉइड, फिर आता है बुलिश ब्रेकर ब्लॉक और सबसे कम रेलेवेंट आइटम है bullish mitigation block. Fair value gaps और लिक्विडिटी वॉइड्स की रेलेवेंस को इंटरचेंज किया जा सकता है। अब भले ही इन अरे आइटम्स की रेलेवेंस इस पर्टिकुलर ऑर्डर में है, लेकिन अपॉर्चुनिटीज खोजने के लिए हमें ऑपोजिट ऑर्डर में देखना चाहिए। यानी सबसे पहले हमें बुलिश मिटिगेशन ब्लॉक को देखना चाहिए, फिर बुलिश ब्रेकर ब्लॉक और इसी तरह आगे बढ़ना चाहिए। इसका एक सिंपल एक्सप्लेनेशन है कि रेलेवेंस इस ऑर्डर में क्यों है, लेकिन अपॉर्चुनिटीज खोजते समय हमें हायरार्की के ऑपोजिट ऑर्डर में क्यों जाना चाहिए। इस फिगर को देखिए, मैंने डिस्काउंट जोन के अंदर कुछ सात रेफरेंस पॉइंट्स को मार्क किया है। आपने क्या नोटिस किया? हम देख सकते हैं कि ओल्ड लो सभी अरे आइटम्स में सबसे नीचे है, जो डिस्काउंट जोन के एंड में लोकेटेड है। इसके बाद आता है बुलिश रिजेक्शन ब्लॉक, फिर एक बुलिश ऑर्डर ब्लॉक, एक लिक्विडिटी वॉइड और उसके अंदर कुछ फेयर वैल्यू गैप्स हैं। आप देख सकते हैं कि एक fair value gap equilibrium zone के करीब है। यह साफ है कि रेफरेंस पॉइंट्स इस आधार पर अरेंज्ड होते हैं कि प्राइस मीन थ्रेशोल्ड के मुकाबले कितना सस्ता हो सकता है। अरे आइटम की रेलेवेंस जितनी हायर होगी, प्राइस डिस्काउंट जोन में उतना ही सस्ता होगा, जिससे ट्रेडर की प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती है और उसकी सक्सेस के चांसेस इंप्रूव होते हैं। लेकिन आपको पहले से ही पता होगा कि प्राइस हमेशा लिक्विडिटी अब्जॉर्ब करने के लिए नीचे तक पुल बैक नहीं करेगी। प्राइस को मूव करने के लिए लिक्विडिटी चाहिए होती है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि वह कहाँ से मिलती है।
इसका मतलब है कि डिस्काउंट जोन में ओल्ड लो या रिजेक्शन ब्लॉक को स्वीप करने के लिए प्राइस के लौटने की प्रोबेबिलिटी कम होती है। प्राइस ऑर्डर ब्लॉक या फेयर वैल्यू गैप से रिवर्स हो सकती है। यही कारण है कि हमें सबसे पहले लीस्ट रेलेवेंट अरे आइटम्स को देखना चाहिए जो मीन थ्रेशोल्ड के करीब होते हैं, और फिर अन्य रेफरेंस पॉइंट्स की तलाश करनी चाहिए जो आम तौर पर डिस्काउंट जोन के अंदर गहराई में बनते हैं। एक और बात ध्यान देने की है कि ये ज़रूरी नहीं है कि ये सभी रेफरेंस पॉइंट्स डिस्काउंट जोन के अंदर बने। कभी-कभी आपको सिर्फ एक बुलिश ऑर्डर ब्लॉक और एक बुलिश फेयर वैल्यू गैप ही मिल सकते हैं, लेकिन कुछ सिचुएशंस में आपको इनमें से ज़्यादातर मिल सकते हैं। आइडिया ये है कि इन रेफरेंस पॉइंट्स को ढूँढने के लिए खुद को फोर्स ना करें। अगर वे वहाँ हैं तो वे आपको दिखाई देंगे, अगर वे नहीं हैं तो ऐसे गोस्ट को खोजने की कोशिश न करें जो एग्जिस्ट ही नहीं करता। जब प्राइस इक्विलिब्रियम के नीचे ट्रेड करता है और अगर ओवरऑल नैरेटिव बुलिश है तो ये बाय कंडीशंस को ट्रिगर करता है। आप डिस्काउंट जोन के अंदर इन रेफरेंस एरियाज से लॉन्ग सेटअप्स की तलाश कर सकते हैं, क्योंकि ये एक सक्सेसफुल ट्रेड की प्रोबेबिलिटी को बढ़ाता है। ये रेफरेंस एरियाज वो होते हैं जहां बायर्स स्टेप इन कर सकते हैं ताकि इन डिस्काउंटेड लेवल से प्राइसेस को ऊपर ड्राइव किया जा सके। ये सेटअप्स तब आइडेंटिफाई होते हैं जब प्राइस डिस्काउंटेड कंडीशंस पर वापस आती है, जिससे आप फेवरेबल प्राइसेस पर बाय कर सकते हैं। आगे बढ़ते हुए आइए प्रीमियम जोन में अरे आइटम्स की रेलेवेंस के ऑर्डर को देखते हैं। इसे बेरिश प्रीमियम अरे भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ हमारा बायस मार्केट में शॉर्ट जाने का होता है। यहाँ मैंने प्रीमियम जोन में हायरार्की के आधार पर एरे आइटम्स को लिस्ट किया है। तो सेल साइड पर सबसे relevant institutional point old high है। इसके बाद आता है बेरिश रिजेक्शन ब्लॉक, फिर आता है बेरिश ऑर्डर ब्लॉक, फिर बेरिश फेयर वैल्यू गैप, उसके बाद बेरिश लिक्विडिटी वॉइड, फिर बेरिश ब्रेकर ब्लॉक और आखिरी रेफरेंस पॉइंट होता है बेरिश मिटिगेशन ब्लॉक। यहाँ भी लिक्विडिटी वॉइड्स और फेयर वैल्यू गैप्स की रेलेवेंस को इंटरचेंज किया जा सकता है। पिछले केस की तरह हमें प्रायोरिटी के हिसाब से सबसे नीचे के अरे आइटम से शुरुआत करनी चाहिए, क्योंकि प्राइस हमेशा लिक्विडिटी को ग्रैब करने के लिए वापस रिट्रेस नहीं करेगी। ये बेरिश प्रीमियम अरे में कहीं भी अवेलेबल लिक्विडिटी को स्वीप कर सकती है और फिर नीचे रिवर्स हो सकती है। इसलिए सबसे पहले मिटिगेशन ब्लॉक को देखना चाहिए, फिर ब्रेकर ब्लॉक, लिक्विडिटी वॉइड वगैरह को देखना चाहिए। साथ ही ये ज़रूरी नहीं कि ये सभी अरे आइटम्स प्रीमियम जोन के अंदर बने, इसलिए चीज़ों को मानकर न चलें। जो आपने सीखा है उसे फॉलो करें और अप्लाई करें। अगर वो वहाँ नहीं है तो वो वहाँ नहीं है, बस इतना ही सिंपल है। ये सेम कंसेप्ट्स शॉर्ट सेटअप्स पर भी अप्लाई होते हैं।
जब मार्केट लिक्विडिटी लेता है, एक स्विंग लो बनाता है और इक्विलिब्रियम के ऊपर ट्रेड करता है, तो आपको इंस्टीट्यूशनल रेफरेंस पॉइंट्स जैसे bearish fair value gaps, bearish order blocks वगैरह का इंतजार करना चाहिए। ये रेफरेंस जोन्स वो जगह होते हैं जहां सेलर्स डोमिनेट कर सकते हैं, जिससे प्रीमियम लेवल्स से प्राइसेस नीचे आ सकती हैं। अगर ओवरऑल बायस बेरिश है तो आप एक शॉर्ट एंट्री ले सकते हैं जो एक हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप प्रस्तुत करता है। ये हैं वो सभी महत्वपूर्ण बातें जो आपको प्रीमियम और डिस्काउंट्स के बारे में जाननी चाहिए। ये याद रखना इंपॉर्टेंट है कि प्रीमियम और डिस्काउंट कंसेप्ट्स को एक कॉम्प्रिहेंसिव ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी के हिस्से के रूप में यूज करना चाहिए। traders को मार्केट स्ट्रक्चर, सप्लाई और डिमांड जोन्स और लिक्विडिटी जैसे अन्य फैक्टर्स पर भी ध्यान देना चाहिए इससे पहले कि वे ट्रेडिंग डिसीजंस लें। ये कॉन्सेप्ट एडिशनल इंसाइट्स प्रोवाइड करते हैं और डिसीजन मेकिंग को एनहांस कर सकते हैं, लेकिन इन पर सोल बेसिस पर भरोसा करके ट्रेड्स में एंटर या एग्जिट नहीं करने चाहिए। सीखते रहे। आपने जो सीखा है उसे मल्टीपल चार्ट्स और मल्टीपल टाइम फ्रेम्स पर बैक टेस्ट करें और पेपर ट्रेड्स लें ताकि इस सब्जेक्ट पर आपकी पकड़ मजबूत हो सके। तो ये smart money concepts course के पहले सीजन का पेनल्टीमेट एपिसोड है। अगले एपिसोड में कुछ यूजफुल SMC इंडिकेटर्स के बारे में वीडियो होगा। अब दूसरे सीजन में हम डिफरेंट SMC स्ट्रैटेजीज और रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक्स को कवर करेंगे। पूरे कोर्स को प्रिपेयर करने में कुछ महीनों का टाइम लगेगा क्योंकि हाई क्वालिटी कंसेप्चुअल वीडियोस को रिसर्च करके बनाना काफ़ी मेहनत का काम है। इसलिए हमारे एफर्ट्स को सपोर्ट करना न भूलें। और अगर आप यहाँ तक आ गए हैं तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर ये यूज़फुल था तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों और फेलो traders के साथ शेयर करें। साथ ही सब्सक्राइब बटन को दबाना और नोटिफिकेशंस को ऑन करना न भूलें ताकि आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट मिलते रहें। हम आपके फीडबैक और सजेशंस की वैल्यू करते हैं, इसलिए प्लीज़ नीचे कमेंट्स में अपने विचार शेयर करें और हमें बताएं कि आप किन टॉपिक्स को हमारे फ्यूचर वीडियोस में कवर होते हुए देखना चाहेंगे। आपके सपोर्ट के लिए हम आभारी हैं और अगले एपिसोड में आपसे मिलने की उम्मीद करता हूं। तब तक के लिए बाय।